So hello guys, welcome back to my new video. आज का वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाला है यार। एक्चुअली मैंने प्रीवियस तीन चार वीडियोस वीज़ा के ऊपर डाली है, ठीक है। मैंने उसमें प्रमोट भी किया है कि आप वीज़ा लगवाओ, वीज़ा लगवाओ, लेकिन आज का वीडियो थोड़ा सा अपोजिट होने वाला है। तो आप लोग मायूस मत होना, क्योंकि मैं बहुत सारे फैक्ट्स बता रहा हूँ और ये आप लोगों के लिए बेनिफिट है। गाइज मैं फिर से बोल रहा हूँ, बहुत बड़े scam से बचने वाले हो अगर ये वीडियो एंड तक देखोगे तो, क्योंकि मैं इसमें सारी चीज़ें बताऊंगा कि कैसे अभी लोग बेवकूफ़ बना रहे हैं एक दूसरे को वीज़ा के नाम पे, ठीक है। तो पहले तो मैं ये आर्टिकल रीड कर देता हूँ जो कि आपकी स्क्रीन पे है। Greetings, based on your documents, Ukrainian studies letter, your intentions are to transit the territory of the Republic of Moldova to Ukraine and not tourism. In this regard, you must be informed that for certain national security technical reasons, e-visa platform will not process application for transit visa type A and B for under, uh, undetermined period of time and the decision making factor cannot be revealed. तो ये तो पहले भी आ चुका था, जो सेकंड पैरा मैंने रीड किया कि ट्रांजिट टाइप जो वीज़ा है ए एंड बी उसको थोड़ी देर के लिए, थोड़े दिनों के लिए रोक दिया गया है because of national security या technical reasons के कारण, ठीक है। तो इस पर तो हम लोग बात करने वाले ही नहीं है, क्योंकि ये उनकी मर्जी है भाई कब वीज़ा दें या नहीं दें। Now in the last paragraph I already told that also read कि भाई पैसा जो है वो रिफंड नहीं होगा वीज़ा का। तो गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखना। लेकिन हम पहले पैरे में बात करते हैं जो कि very important, based on your documents Ukrainian studies letter. Guys देखो, Moldova का वीज़ा लगा रहे हो एंड लास्ट लाइन में लिख रखा है टूरिज्म, तो टूरिस्ट का वीज़ा लगाने के लिए आप अप्लाई कर रहे हो एंड Ukraine के डॉक्यूमेंट्स अप्लाई कर रहे हो, मतलब अपलोड कर दिए किन्होंने, कुछ बच्चों ने ऐसा किया जब उन्होंने transit visa बंद हो गया तो touristvisa अप्लाई करने के चक्कर में Ukraine के डॉक्यूमेंट्स अप्लाई कर दिए, जिसके कारण अभी उन लोगों ने बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट नियम बना दिए हैं। गाइज वो एक एक चीज़ चेक कर रहे हैं, कितने दिन आप स्टे करने वाले हो, कहाँ स्टे करने वाले हो, कैसा इंश्योरेंस है, क्या है, हर चीज़ चेक करने वाले हैं। इवन माइनर ऑब्स्टेकल्स, मतलब माइनर माइनर चीज़ों पे है ना, प्रॉब्लम्स पे क्वेश्चन कर रहे हैं and may be your visa थोड़ा सा लगना डिफिकल्ट। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ पॉसिबल नहीं है, लेकिन पॉसिबल है। अब गाइज scam क्या है मैं वो बता देता हूँ। Scam इन द सेंस ये है कि अभी आप लोगों को भी पता चला है वीज़ा भी अप्लाई नहीं हो रहे हैं, तो कुछ बंदे ऐसे आए हैं जो बोल रहे हैं कि मैं वीज़ा लगवा दूंगा, ऐसे वीज़ा लग जाएगा, फलाने कंट्री के थ्रू वीज़ा लग जाएगा, रोमानिया के थ्रू आ जाओ। इवन मैं खुद बता रहा हूँ, कुछ बंदों ने इवन मेरे को कहा कि आप वीडियो में प्रमोट करो कि फलानी कंट्री से आ जाओ, फलानी कंट्री से आ जाओ, इतने पैसे बोल दो। गाइस ये बहुत बड़ा scam है। पहली बात तो वीज़ा खुद से लगवाओ, ठीक है। अगर नहीं लग रहा है तब किसी की हेल्प लो, आप किसी सीनियर की हेल्प लो या किसी स्टूडेंट की हेल्प लो, कंसल्टेंट के पास बिल्कुल भी मत जाओ, ठीक है। उसका कारण मैं बताता हूँ। सीधे बोलेंगे पंद्रह हज़ार दो, बीस हज़ार दो, पच्चीस हज़ार दो। गाइज मैं नियम बता देता हूँ touristvisa का या schengen_visa से रिलेटेड किसी भी कंट्री में आप एंट्री करोगे तो एक दिन का वीज़ा मिलता है। इवन पोलैंड में भी जाओगे ना, आपको एक दिन का schengen_visa मिलेगा, एक दिन मतलब सेम डे आपको ट्रांजिट करना है। तो गाइज सोच लो, अगर मैनेज हो सकता है एवरीथिंग तो यू कैन गो. डॉक्यूमेंट्स वही लगने हैं, ठीक है। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स मैंने हज़ार बार बोल दिया होगा कि वही लगने हैं, and you can do it yourself. क्या ज़रूरत है किसी के चक्करों में जाके पढ़ना? आप तीन गुना पैसा दोगे किसी को, वही चीज़ें वो वो भी करेगा, वही चीज़ आप खुद से भी कर सकते हो। थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा, थोड़े से ऑफिस में जाने पड़ेंगे, ठीक है। तो आप अपना वीज़ा एप्लीकेशन करके पेमेंट वगैरह करके खुद से चले जाओ, आपको पता चल जाएगा एक्चुअलिटी पेमेंट कितनी होती है और कितना आपसे कमा रहे हैं। तो इस चीज़ को अवॉइड करो। अब scam बता देता हूँ क्यों है। scam का मेन कारण ये है कि गाइस बहुत सारे बंदों से सिर्फ पैसे लिए जा रहे हैं वीज़ा के नाम पे, और वीज़ा फिर उनका लगाते ही नहीं, बोल देते आपका वीज़ा लग जाएगा, डॉक्यूमेंट्स भेज दो, ये वो, पैसे लेके वीज़ा ही नहीं लगाते। तो गाइस scam से बच के रहना। रियलिटी मैंने बता दी। अभी देखो ये ऑप्शन है कि है ना वीज़ा अवॉइड कर दो मतलब थोड़े दिन के लिए, क्योंकि अभी देखो मोस्ट ऑफ कॉलेज में विंटर वैकेशन शुरू हो गए है ना, तो पंद्रह बीस दिन तक कुछ नहीं होने वाला है। चलो पंद्रह बीस दिन और मान लेते हैं, एक महीने तक कुछ नहीं होने वाला है, तो सेमेस्टर भी तो आपका उसी हिसाब से स्टार्ट होगा। तो इट्स बेटर कि आप रुक जाओ, बीस पच्चीस दिन रुकने में क्या दिक्कत है, जब इतने दिन रुक गए बीस पच्चीस दिन और रुक जाओ, आराम से वीज़ा लगाओ पूरा एकदम सेफ्टी के साथ, ताकि ना आपको कहीं कंफ्यूजन हो कि भाई बॉर्डर पे से तो नहीं वापस कर दिया, ये वो सौ तरीके के क्वेश्चन आते हैं, मेरे को पता है ट्रैवल करने से पहले। तो इन चीज़ों से अवॉइड आप बच सकते हो, थोड़ा सा वेट कर लो गाइज। बहुत सारे लोग अभी बोलते हैं भैया कब चालू होगा वीज़ा, कब चालू होगा। गाइज एग्जैक्ट टाइमिंग मेरे को भी नहीं पता है, एग्जैक्ट डेट मेरे को भी नहीं पता है कि कब क्या होने वाला है, बट आप लोगों को एक ही चीज़ कह सकता हूँ कि अभी अवॉइड कर दो, ज़्यादा scam के चक्कर में नहीं फंसना है, बहुत बड़ा scam हो जाएगा। डॉक्यूमेंट्स दोगे खामखा डॉक्यूमेंट्स भी कोई ले लेगा, तो इन चीज़ों को अवॉइड करो। क्या ही दिक्कत है यार, इतने दिन रुक गए हो तो थोड़े दिन और रुक जाओ ना, और थोड़ा सा देख लो, बाकी आपकी अपनी मर्जी है, मैं तो सिर्फ गाइड कर सकता हूँ। तो यही सारी बातें करनी थी। हाँ गाइज, और उस पर ज़रूर फोकस करना जिन्होंने ये जो Ukraine के डॉक्यूमेंट्स लगा दिए थे Moldova के टूरिस्ट visa के लिए, गाइज ये गलती बिल्कुल मत करना। टूरिस्ट visa आप अप्लाई कर रहे हो, सारा आपका टूरिस्ट जो टूरिस्ट रिलेटेड आप जो मतलब चीज़ें अपलोड करने वाले हो, मतलब पूरा आप दिखाओ कि मैं एज ए टूरिस्ट आना चाहता हूँ। इन्होंने मेंशन कर रखा लास्ट लाइन में कि your intentions are to transit the territory of the Republic of Moldova to Ukraine, मतलब क्लियरली मेंशन किया है कि भाई तुम्हारी तो इंटेंशन ये है कि Ukraine आपको ट्रांजिट करना है Moldova के थ्रू। आप Moldova टूरिस्ट के लिए आ ही नहीं रहे हो, टूरिज्म को मतलब आ ही नहीं रहे हो टूरिस्ट, आप तो जस्ट चाहते हो कि पार कर जाए टेरिटरी। ऐसा कौन बेवकूफ़ था जिसने भाई <laughs> मतलब Ukraine का अपना इनविटेशन letter, स्टूडेंट letter लगा दिया या टीआरसी लगा दिया। तो गाइज आपको ये गलती नहीं करनी है, ठीक है। मेरे को पता है उस कॉलम में बहुत सारे डाउट हैं, उस पेज पे बहुत सारे डाउट आते हैं, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं, तो इस चीज़ को अपना कंफर्म कर लेना है कैसे क्या करना है। So guys at the end of the video I will say only one thing, just wait. और अंत में ना सब कुछ अच्छा ही होता है, maybe transit visa will work again. And इस ड्यूरेशन में है ना बहुत सारे बंदे ट्रैवल करने वाले हैं, मे बी टूरिस्ट visa से ट्रैवल करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है पता चल ही जाएगा ना कि कोई अगर दिक्कत आ रही हो तो आपको ये भी पता चल जाएगा, क्या पता उससे भी अच्छी कोई चीज़ सीखने के लिए मिल जाए। तो गाइज वेट कर लो, ठीक है। And still if you have any question, you have my WhatsApp number, you have my Instagram, you can contact me there. And तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।